तो हालात जो अभी तक congress में बने हुए थे उसके तहत अब अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर स्थिति साफ हो चुकी है। अब शशि थरूर ने congress अध्यक्ष पद के लिए पर्चा भर दिया है। क्या कहते हैं ये भी आपको सुनाएंगे, मीडिया से बाहर आकर मुखातिब होते हुए क्या कहेंगे ये भी सुनेंगे। लेकिन यहाँ कॉन्फिडेंट है थरूर, क्योंकि जिस वक्त वो अपने ऑफिस में थे विक्ट्री साइन उन्होंने दिखाया था और अपनी जीत को लेकर हालांकि वो सुनिश्चित है। और अब congress मुख्यालय में आप देख रहे हैं किस तरीके से शशि थरूर नामांकन भरने के लिए पहुंच चुके हैं। सत्रह अक्टूबर को ये चुनाव है, उन्नीस को नतीजा भी सामने आ जाएगा। और अब देखिए मीडिया से मुखातिब होते हुए शशि थरूर क्या कह रहे हैं, सुनते हैं। नामांकन भरने के बाद मीडिया उनसे सवाल कर रही है, बातचीत करने की कोशिश कर रही है। हालांकि अभी congress में मचे घमासान के बीच शशि थरूर की तरफ से इस पूरे अध्यक्ष पद चुनाव को लेकर क्या कहा जाता है, उनकी दावेदारी को लेकर वो क्या कहते हैं, ये मीडिया उनसे जरूर जानने की कोशिश कर रही होगी। यहां पर मौजूद सभी लोग इस बात को लेकर भी आ, लगातार सवाल कर रहे हैं कि congress के अंदर जो सिचुएशन बनी हुई है उसको लेकर आला कमान का रुख क्या है। लेकिन अब स्थिति जिस तरीके से अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर साफ हो चुकी है, हमारे संवाददाता भी आपको यहां पर स्क्रीन पर कुमार विक्रांत नजर आ रहे हैं जो पल पल का अपडेट हमें दे रहे हैं कि किस तरीके से congress मुख्यालय में हलचल पूरे दिन से बनी हुई है। और इस हलचल के बीच जिस तरीके से सुबह दिग्विजय सिंह मीडिया से मुखातिब हुए, उन्होंने कई अहम सवालों का जवाब दिया। अशोक गहलोत मीडिया से मुखातिब होते हुए सारी स्थिति को लेकर मीडिया से बातचीत कर गए। लेकिन अब शशि थरूर क्या कहते हैं, किस तरीके से congress में मची हलचल को लेकर जवाब देते हैं और अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर उनकी तरफ से क्या कहा जाता है, क्योंकि खड़गे जिस तरीके से अब उनके सामने हैं, थरूर हालांकि विक्ट्री साइन जरूर दिखाते रहे अपने ऑफिस में मीडिया के सामने, लेकिन क्या कहते हैं वो अध्यक्ष पद के चुनाव को लेकर, ये जानना उनके जरिए बहुत जरूरी है। अब नामांकन को लेकर दिग्विजय जिस तरीके से स्थिति साफ कर चुके हैं, उसके बाद थरूर और उनकी दावेदारी को लेकर उनके प्रस्तावक कौन कौन होते हैं इस बारे में एक एक डिटेल हम आपको देंगे। लेकिन दिग्विजय सिंह ये जरूर साफ कर गए कि वो प्रस्तावक के रूप में खड़गे के सामने होंगे, साथ होंगे। और अब ये तस्वीरें लगातार हम आपको दिखा रहे हैं क्योंकि सत्रह अक्टूबर वो तारीख है जिस दिन ये चुनाव होना है, उन्नीस को नतीजे साफ आ जाएंगे सामने। लेकिन इस बीच जो हलचल congress में मची हुई है उसके तहत कई ट्विस्ट और टर्न हमने देखे समीर, इस पूरे अध्यक्ष पद चुनाव को लेकर भी सामने आए। और राजस्थान की स्थिति को देखते हुए अशोक गहलोत जिस तरीके का डैमेज congress के लिए कर गए, अब जिम्मेदारी उस डैमेज कंट्रोल की है, क्योंकि हर हालात में अशोक गहलोत आज मीडिया से मुखातिब होते हुए ये सुनिश्चित कर गए कि सब कुछ बहुत ट्रांसपेरेंसी के साथ हो रहा है और सब कुछ आला कमान के कहने पर ही हो रहा है और आला कमान जो फैसला लेंगे वो सभी को मंजूर होगा।
बिल्कुल नहीं, और अशोक गहलोत ने अशोक गहलोत ने सुरभि एक और बड़ी महत्वपूर्ण बात कही। उन्होंने कहा कि यह फ्रेंडली मैच होगा।
हाँ, फ्रेंडली मैच होगा।
तो ये शशि थरूर का जो कैंडिडेचर है वो अपने आप में कई अहम सवालों के जवाब अपने आप में देता हुआ नजर आ रहा है, क्योंकि अशोक गहलोत को जब ये तय किया गया था कि वो congress अध्यक्ष पद का चुनाव लड़ेंगे तो एक तरह से ऑफिशियल कैंडिडेट वो थे। ऑफिशियल कैंडिडेट मतलब congress आला कमान का हाथ था उनके ऊपर, और अब वो हाथ साफ तौर पर मल्लिकार्जुन खड़गे के सिर पर नजर आ रहा है। एक तरह से क्लियर हो चुका है कि congress पार्टी के ऑफिशियल कैंडिडेट congress अध्यक्ष पद के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे होंगे। लेकिन शशि थरूर भी अपना नामांकन दाखिल कर रहे हैं और इस बीच आठ अक्टूबर की तारीख बहुत अहम है, क्योंकि आठ अक्टूबर तक कैंडिडेचर वापस लिया जा सकता है, यानी अपना नाम वापस लिया जा सकता है, यह मोहलत दी जाएगी। तो क्या शशि थरूर आठ अक्टूबर तक कोई बड़ा फैसला लेंगे और निर्विरोध चुनाव होगा क्या congress अध्यक्ष पद के लिए?
अच्छा, ये एक एक और एक और बड़ी दिलचस्प तस्वीर हम एक्सपेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि इस वक्त की सबसे बड़ी खबर यहां बता दें, खड़गे अब congress दफ्तर के लिए निकल चुके हैं।
ये वो तमाम सवाल हैं जो जहन में आते हैं।
तो congress मुख्यालय आज जो एक एक मेजर पॉइंट बना हुआ है, क्या आप खड़गे और थरूर की तस्वीर भी एक साथ आ सकती है? ये बहुत दिलचस्प होगा समीर देखना, क्योंकि नामांकन दाखिल करने के लिए शशि थरूर यहाँ पर ऑलरेडी मौजूद है। हालांकि ये नामांकन दाखिल करके वो वहां से निकल जरूर गए हैं, लेकिन खड़गे अब यहाँ पर पहुंचने वाले हैं, तो बहुत दिलचस्प है अभी फिलहाल जो congress में सारी स्थिति बनी हुई है। कुमार विक्रांत हमारे संवाददाता इस वक्त हमारे साथ जुड़ चुके हैं। विक्रांत, हमने देखा अभी फिलहाल हर हलचल को आप congress मुख्यालय में कैप्चर जरूर कर रहे हैं, लेकिन थरूर अब नामांकन भर चुके हैं, खड़गे की भी अब वहां पर पहुंचने को लेकर खबर,
तो थोड़ी देर में नामांकन दाखिल करेंगे मल्लिकार्जुन खड़गे भी, और खड़गे भी congress दफ्तर के लिए निकल चुके हैं, अपने आवाज से यह जानकारी मिल रही है। और मुमकिन है क्योंकि शशि थरूर भी congress पार्टी के दफ्तर में ही मौजूद हैं, तो सुरभि आप जिस तस्वीर का जिक्र कर रही हैं, और हमने इससे पहले देखा जब दिग्विजय सिंह और शशि थरूर के बीच मुकाबला माना जा रहा था तो उस वक्त दोनों की एक तस्वीर सामने आई थी, दोनों गले मिलते हुए नजर आ रहे थे। तो कुछ वैसी ही तस्वीर मुमकिन है आज खड़गे की भी साथ नजर
खड़गे पहुंच चुके हैं फिलहाल।
संभवतः वो अपने घर से निकल रहे हैं समीर, और इंपॉर्टेंट ये है कि एक बड़ा इत्तेफाक है, दस जनपथ और अब दस राजाजी मार्ग, क्योंकि मल्लिकार्जुन खड़गे जहां पर रहते हैं उस आवास का नंबर है दस राजाजी मार्ग।
आए। हाँ।
तो क्या congress का पावर सेंटर दस जनपद से शिफ्ट होकर कुछ
ओके, मैं अरे मैं नॉमिनेशन फाइल करने जा रहा हूँ, फाइल करके फिर बाद में बात करूंगा। ए आई सी सी आज।
दाखिल करने के बाद मैं बोलूंगा। और अब अपने घर दस राजाजी मार्ग से निकलते हुए मल्लिकार्जुन खड़गे जो सीधे जा रहे हैं चौबीस अकबर रोड, जहां पर आज congress के राष्ट्रीय अध्यक्ष पद के लिए चुनाव की जो प्रक्रिया है वो शुरू हो चुकी है। नामांकन का आखिरी दिन है, आठ तारीख तक नामांकन वापस ले सकते हैं। और हमारे संवाददाता सुमंत कुमार हमारे साथ सीधे जुड़ गए हैं मल्लिकार्जुन खड़गे की आवाज से। सुमंत, वो वहां से निकल चुके हैं, लेकिन जाते जाते बहुत कुछ नहीं बोला, ये कहते हुए गए कि नामांकन दाखिल करने के बाद मैं कुछ बोलूंगा।
हाँ बिल्कुल, देखिए विपिन, आ, सबसे पहले अभी मैं बताऊं कि सियासी गलियारों में एक बात चल रही है कि दस जनपथ का आशीर्वाद दस राजाजी मार्ग को मिला।
दस जनपद का आशीर्वाद दस राजाजी मार्ग को मिला। और निश्चित रूप से मैं बता दूं कि जिस तरीके से पिछले एक घंटे से विपिन मल्लिकार्जुन खड़गे के बाहर जिस के घर के भीतर जिस तरीके से हलचल था और तमाम नेताओं का आना जाना, चाहे दिग्विजय सिंह हो, अशोक गहलोत हो, तमाम नेता आए। और मैं बताऊं कि जब अब से थोड़ी देर पहले जब इसी गेट से अपने घर से जब निकले विपिन, तो कई गाड़ियों का काफिला था और मल्लिकार्जुन खड़गे के साथ ही दिग्विजय सिंह उन्हीं की गाड़ी में उन्हीं के साथ थे। इसके अलावा कई congress नेता, मैं बता दूं जो राज्यसभा सांसद है दीपेंद्र हुडा, कर्नाटक से ही राज्यसभा के सांसद है नासिर हुसैन, कई नेता थे जो उनके आचार्य।
जी ठीक है सुमंत, हमारे साथ आप जुड़े रहिएगा, आगे भी इस खबर पर आपसे जानकारी लेंगे। एक बड़ी अपडेट और, congress अध्यक्ष पद के लिए एक और दावेदार है। दावेदार कौन है उसका नाम भी आपको बताएंगे। झारखंड के पूर्व मंत्री केएन त्रिपाठी ने भी अपना पर्चा भर दिया है। एक और नया नाम केएन त्रिपाठी, झारखंड के पूर्व मंत्री, उन्होंने भी अपना पर्चा भरा है और कहा जा रहा है कि congress का अध्यक्ष बनने की इच्छा इनकी भी है और इन्होंने भी पर्चा भर दिया। क्या कह रहे हैं वो सुनते हैं।
ये राहुल जी भारत के नेता हैं, जन जन के नेता हैं। इन पदों पर महासचिव, सचिव, अध्यक्ष, इन पदों पर कोई बैठ जाए, भारत राहुल गांधी के साथ खड़ा है, जन नेता के साथ खड़ा है और पूरा भारत उनके साथ खड़ा है। उनका निर्देश हुआ है कि पार्टी का हर नेता, हर कार्यकर्ता आवेदन दे सकता है। इस बार राहुल जी नहीं लड़ रहे हैं, सोनिया जी नहीं लड़ रही हैं, हम लोगों ने आवेदन दिया है। इसके बाद पार्टी के बड़े नेताओं का जैसा निर्देश होगा वो सिरोधार्य होगा, वैसे हम लोग कितने करेंगे। सेट का नहीं, हम तो एक ही सेट भर रहे हैं, क्योंकि एक ही सेट काफी होता है, हम एक सेट ही।
झारखंड के पूर्व मंत्री केएन त्रिपाठी, उन्हें आपने सुना, राहुल गांधी के बारे में बोल रहे थे। खबर ऐसी भी कि उन्होंने भी पर्चा भर दिया है और कहा जा रहा है कि एक और नया नाम अब congress पार्टी का अध्यक्ष बनने की रेस में सामने आ गया। इससे पहले आपने देखा मल्लिकार्जुन खड़गे और शशि थरूर दोनों ने अपना पर्चा भरा, लेकिन झारखंड से भी अब एक नाम निकलकर सामने आ रहा है, केएन त्रिपाठी का नाम, जिन्होंने अपना पर्चा भर दिया है।
तो इस बड़ी खबर पर हमारी नजर बनी हुई है। फिलहाल पच्चीस बड़ी खबरें। congress अध्यक्ष पद के लिए शशि थरूर ने किया नामांकन, मल्लिकार्जुन खड़गे से होगा मुकाबला, सत्रह अक्टूबर को होगा चुनाव। मल्लिकार्जुन खड़गे भी congress दफ्तर के लिए निकले, थोड़ी देर में भरेंगे नामांकन। आठ अक्टूबर को नामांकन वापसी की आखिरी तारीख। congress अध्यक्ष पद का चुनाव नहीं लड़ेंगे दिग्विजय सिंह, मल्लिकार्जुन खड़गे का प्रस्तावक बनेंगे। दिग्विजय सिंह ने कहा, जीवन भर congress के लिए काम करूंगा, दलित हितों से समझौता नहीं करता, गांधी नेहरू परिवार के प्रति मेरी प्रतिबद्धता। नामांकन से पहले अशोक गहलोत ने मल्लिकार्जुन खड़गे से की मुलाकात, का खड़गे का चुनाव लड़ने का फैसला सही।
और सी एम को लेकर अशोक गहलोत बोले, अगर इस समय मैं कोई पद छोड़ता हूं तो लगेगा कि पार्टी दिक्कत में है और मैं भाग रहा हूं। कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए नामांकन से पहले शशि थरूर राजघाट पहुंचे, महात्मा गांधी को दी श्रद्धांजलि। शशि थरूर के घर पर जश्न का माहौल, नामांकन से पहले बुलाए गए ढोल नगाड़े। देश को मिली तीसरी वंदे भारत ट्रेन। और ये देखिए, इस वक्त दिग्विजय सिंह आपको तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। कांग्रेस हेडक्वार्टर पहुंचे हैं दिग्विजय सिंह और मल्लिकार्जुन खड़गे उनके साथ नजर आ रहे हैं। तो मल्लिकार्जुन खड़गे कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए प्रबल दावेदार माने जा रहे हैं। आचार्य प्रमोद कृष्णम नजर आ रहे हैं, उनके पीछे हम देख सकते हैं। और दिग्विजय सिंह ने अपनी उम्मीदवारी वापस लेते हुए आज यह साफ किया था कि वो प्रस्तावक की भूमिका निभाएंगे मल्लिकार्जुन खड़गे के लिए। और दिग्विजय सिंह हमें तस्वीरों में नजर आ रहे हैं। इसके अलावा प्रमोद तिवारी कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता यू पी से आते हैं, वो प्रस्तावक होंगे मल्लिकार्जुन खड़गे के। इसके अलावा पी एल पुनिया का नाम भी सामने आ रहा है। अखिलेश प्रताप सिंह कांग्रेस पार्टी के वरिष्ठ नेता यू पी से आते हैं, वो भी प्रस्तावक की भूमिका में हो सकते हैं मल्लिकार्जुन खड़गे के। तो फिलहाल थोड़ी देर पहले हमने आपको तस्वीरें दिखाई किस तरह से शशि थरूर ने अपना पर्चा दाखिल किया है, नामांकन भरा है और अब मल्लिकार्जुन खड़गे नॉमिनेशन फाइल करने के लिए पहुंच गए हैं। हमारे संवाददाता कुमार विक्रांत इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। कुमार, यानी इस वक्त शशि थरूर और मल्लिकार्जुन खड़गे दोनों की मौजूदगी कांग्रेस हेडक्वार्टर में, क्या इस वक्त हो रहा है वहां पर, बताएं जरा।
जी, अब से कुछ ही देर में ये मैं इस वक्त जो रिटर्निंग ऑफिसर का कार्यालय है कांग्रेस का, वहां पर मौजूद हूँ। यहीं पर शशि थरूर आए थे, अपना नामांकन दाखिल करके गए और अब मल्लिकार्जुन खड़गे आने वाले हैं। देखिए, शशि थरूर जो नामांकन दाखिल कर चुके हैं, खड़गे दाखिल करेंगे, यानी कि कांग्रेस पार्टी में अध्यक्ष का चुनाव तो होगा, लेकिन जिस तरीके से चाहे वो भूपिंदर सिंह हुड्डा हो, चाहे दिग्विजय सिंह हो, अशोक गहलोत हो, ये जो बड़े नेताओं का गुट है वो खड़गे के समर्थन में है, प्रस्तावक बन रहे हैं ये नेता, जिससे ये साफ हो रहा है कि अनधिकृत तौर पर अधिकृत उम्मीदवार कांग्रेस पार्टी के, जिनको गा, गांधी परिवार का आशीर्वाद है, वो मल्लिकार्जुन खड़गे भी हैं, दलित नेता हैं और कर्नाटक से आते हैं जहां चुनाव है, तो कांग्रेस पार्टी ने उनके ऊपर दांव चला है कांग्रेस अध्यक्ष पद के लिए।
अच्छा नहीं कुमार, एक बार फिर से बताइए, प्रस्तावकों की लिस्ट आपने जो बताई उसमें कौन कौन से नेता हैं? मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रस्तावक कौन कौन से नेता बन रहे हैं?
देखिए, मैं अहम बात आपको बताऊं कि दिग्विजय सिंह तो हैं ही, जिन्होंने कहा कि उनके, लेकिन बड़ा नाम यह है कि जी ट्वेंटी थ्री के जो मीटिंग हुई थी उस मीटिंग में भूपिंदर हुड्डा से कहा गया था कि आप चुनाव लड़िए दिग्विजय के सामने, क्योंकि आप भी पूर्व मुख्यमंत्री हैं, आपका बड़ा पद है, कद है।
हाँ, हम्म हम्म
लेकिन उस ग्रुप से उस जैसे उनको ये पता चला कि मल्लिकार्जुन खड़गे उम्मीदवार हो रहे हैं, तो उस ग्रुप ने मल्लिकार्जुन खड़गे के समर्थन में ये कहा कि हम मल्लिकार्जुन खड़गे का समर्थन करते हैं और भूपिंदर सिंह हुड्डा, उनके बेटे सांसद बेटे दीपिंदर हुड्डा, दोनों भी प्रस्तावक हैं मल्लिकार्जुन खड़गे के। तो आप कह सकते हैं कि खड़गे congress पार्टी के अगले नए अध्यक्ष होंगे।
ये बड़ी खबर, ये बड़ी खबर दे रहे हैं हमारे संवाददाता कुमार विक्रांत congress हेडक्वार्टर से कि अब ये साफ हो गया है कि जी ट्वेंटी थ्री का कोई अध्यक्ष पद का उम्मीदवार नहीं होगा। यानी जी ट्वेंटी थ्री जो कि एक तरह से congress पार्टी के अंदर रहकर बगावत वाला गुट माना जाता है, पहले खबरें सामने आ रही थी कि भूपेंद्र सिंह हुड्डा जो हैं वो जी ट्वेंटी थ्री के कैंडिडेट हो सकते हैं, लेकिन अब भूपेंद्र हुड्डा मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रस्तावक बन गए, उनके बेटे दीपेंद्र हुड्डा भी प्रस्तावक बन गए। तो यह बड़ी जानकारी कुमार ने इस वक्त हमें congress हेडक्वार्टर से दी है। कुमार, और बताएं इस वक्त क्या हो रहा है और थोड़ी देर में क्या, ये देखिए हम शायद तस्वीरें भी देख रहे हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे वहां पहुंच गए।
जी, मल्लिकार्जुन खड़गे congress मुख्यालय पहुंच चुके हैं और उनके तमाम जो समर्थक हैं, अब पहले जो दिल्ली के लोग हैं जो मल्लिकार्जुन खड़गे के प्रस्तावक हैं वो यहां पर पहुंचे हुए हैं। आप देख सकते हैं सज्जन कुमार के भाई जो पूर्व सांसद हैं वो यहां मौजूद हैं। पूर्व प्रदेश अध्यक्ष congress पार्टी के जो कि मध्य प्रदेश के प्रभारी हैं जे पी अग्रवाल वो यहाँ मौजूद हैं, डॉक्टर नरेश यहाँ मौजूद हैं, नरेंद्र नाथ जो पूर्व मंत्री दिल्ली सरकार के हैं वो यहाँ मौजूद हैं। तो वो सारे लोग यहाँ पर पहुँचे हुए हैं और अब से कुछ ही देर बाद आप देखेंगे कि मल्लिकार्जुन खड़गे यहाँ पर congress मुख्यालय में आ चुके हैं। वो congress पार्टी का जो रिटर्निंग ऑफिसर का मुख्यालय है जो यहाँ पर बनाया गया है, वो सभी लोग यहाँ पर पहुँच रहे हैं। गहमा गहमी congress पार्टी में आप देख सकते हैं। निश्चित तौर पर congress पार्टी में ये तय हो गया है, हो रहा है अब कि चुनाव तो होगा, चुनाव जरूर होगा, क्योंकि तीसरे उम्मीदवार एक के एन त्रिपाठी जो कि झारखंड से आते हैं उन्होंने भी पर्चा भर दिया है, तो तीन उम्मीदवार हो गए अब।
हम्म टोटल तीन उम्मीदवार अभी तक सामने आ चुके हैं। के एन तिवारी जिनका, त्रिपाठी जिनका आपने जिक्र किया, झारखंड congress के नेता हैं, झारखंड की सरकार में मंत्री भी रहे हैं हेमंत सोरेन की सरकार में, वो भी congress अध्यक्ष पद के लिए नामांकन दाखिल कर चुके हैं, पर्चा भर चुके हैं। लेकिन दो बड़े कैंडिडेट congress पार्टी के तरफ से, शशि थरूर congress पार्टी के वरिष्ठ नेता, सांसद, और साथ ही साथ मल्लिकार्जुन खड़गे जो रेस में सबसे आगे बताए जा रहे हैं। और तस्वीरें इस वक्त आपको हेडक्वार्टर से दिखा रहे हैं congress पार्टी के। थोड़ी देर पहले शशि थरूर ने नामांकन दाखिल किया, अपना पर्चा भरा और अब वहां पर मल्लिकार्जुन खड़गे पहुंचने वाले हैं अपना पर्चा दाखिल करने के लिए। कुमार विक्रांत हमारे साथ मौजूद हैं। कुमार, क्या माना जाए जिस तरह की परिस्थितियां इस वक्त नजर आ रही हैं, माना यह जा रहा है कि congress आला कमान जो है वो उसका हाथ है मल्लिकार्जुन खड़गे पर, यानी एक तरह से क्या ये माने जिस तरह से पहले अशोक गहलोत को ऑफिशियल कैंडिडेट पार्टी का माना जा रहा था, अब ऑफिशियल कैंडिडेट मल्लिकार्जुन खड़गे हैं।
जी बिल्कुल, आप कह सकते हैं कि अनधिकृत तौर पर अधिकृत उम्मीदवार मल्लिकार्जुन खड़गे, ये आप लाइन इस्तेमाल कर सकते हैं।
हाँ,
गांधी परिवार कह रहा है, congress पार्टी कह रही है कि सबको फ्री एंड फेयर इलेक्शन लड़ना चाहिए, गांधी परिवार न्यूट्रल है, किसी के साथ नहीं है। लेकिन अंदर खाने जो जानकारी है, जिस तरीके से खड़गे के हक में सारी चीज़ें तैयार की गई रातों रात, और आज सुबह अंतिम जो रोड़ा था वो ये था कि एक व्यक्ति एक, एक पद का सिद्धांत, यानी राज्यसभा में नेता प्रतिपक्ष का पद, जिसको लेकर के दिग्विजय सिंह आखिर तक यही कोशिश करते रहे कि अगर खड़गे को आगे आना है तो एक व्यक्ति एक पद का सिद्धांत मानना होगा, राज्यसभा में विपक्ष का नेता का पद छोड़ना होगा।
जी
खड़गे उसके लिए पहले तैयार नहीं थे, जब वो माने तो रास्ता साफ हो गया। आप कह सकते हैं कि कर्नाटक से आने वाले जी
यानी कुमार विक्रांत, एक तरीके से अगर समझे, जैसा आप बता रहे, चाहे भूपिंदर सिंह हुड्डा का नाम हो, आज दिग्विजय सिंह को भी हमने सुना, खड़गे के ऑपोजिट कोई भी नहीं चुनाव लड़ना चाह रहा था कांग्रेस अध्यक्ष पद का। शशि थरूर जो एक नाम है जिन्होंने पर्चा भर भी दिया है, क्या सिर्फ इन्हें एक डमी कैंडिडेट ही माने, क्योंकि अब तो पिक्चर क्लियर है खड़गे को लेकर?
ये देखिए, बहुत तस्वीर साफ थी जब पहले भी कि एक तो शशि थरूर लड़ेंगे चुनाव, यानी congress पार्टी के अध्यक्ष का चुनाव हो इसके लिए एक और उम्मीदवार का होना जरूरी था, तो शशि थरूर वो एक और उम्मीदवार थे और मेन उम्मीदवार कौन होगा ये पहले गहलोत आए, फिर खड़गे का नाम आया, फिर जी ट्वेंटी थ्री ने हुड्डा से कहा कि आप लड़ जाइए, उन्होंने मना कर दिया।
जी
आखिर में जब खड़गे सामने आ गए तो सब खड़गे के साथ हो गए। तो खड़गे वर्सेस शशि थरूर की लड़ाई जरूर होगी, लेकिन खड़गे का अब अध्यक्ष बनना तकरीबन तय है।
नहीं तो कुमार, अब अब ये एक सवाल विपक्ष के से congress के सामने आ सकता है। कुमार, अगर आप सुन पा रहे हो कि भाई इस पूरी एक्सरसाइज का मतलब क्या है, जब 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 सभी खड़गे के समर्थन में ही है, उनको सोनिया गांधी का आशीर्वाद प्राप्त है, दिग्विजय सिंह उनके प्रस्तावक बन गए हैं, तो इस पूरी एक्सरसाइज का क्या मैसेज है?
जी वहीं रहो ना, वहीं से फ्रेम आगे पीछे। और देखिए, अब, अब मल्लिका शशि थरूर का कहना था कि वो चुनाव लड़ना चाहते हैं, वो चाहते हैं कि congress पार्टी के अध्यक्ष का चुनाव लड़ें। तो congress पार्टी की ओर से साफ कर दिया गया कि अगर कोई दूसरा उम्मीदवार होता है, चुनाव लड़ता है तो चुनाव होगा, और पार्टी ये संदेश देना चाहती है कि वो पार्टी में लोकतंत्र है, कोई भी चुनाव लड़ सकता है। और इसीलिए कहा जा रहा है कि भाई गांधी परिवार किसी के साथ नहीं है, वो न्यूट्रल है। लेकिन खड़गे का नाम जिस तरीके से आया, सबको ये मालूम है कि खड़गे गांधी परिवार की पसंद है, खड़गे दलित नेता हैं, खड़गे अस्सी साल के हैं, वरिष्ठ हैं, तमाम बड़े बड़े पदों पर रह चुके हैं।
जी जी
ऐसे में खड़गे का नाम जब सामने आता है तो जी ट्वेंटी थ्री भी खड़गे को समर्थन करता है, भूपिंदर हुड्डा भी साथ आते हैं। और इस वक्त जो ये रिटर्निंग ऑफिस का मुख्यालय है, यहां पर अलग अलग।
ठीक है ठीक है, आप नजर बनाए रखिए, हम लौटेंगे आपके पास। तो ये तस्वीरें आप देखिए congress मुख्यालय की, जहां पर आज अध्यक्ष पद के नामांकन के लिए प्रक्रिया चल रही है और आखिरी दिन है। खड़गे पहुंच चुके हैं, मल्लिकार्जुन खड़गे इस वक्त वहां पर मौजूद तमाम प्रस्तावकों के साथ, जहां पर वो अपना नामांकन भर रहे हैं। और इसके पहले आज शशि थरूर ने भी नामांकन भरा है। बेहद दिलचस्प मोड़ पे पहुंचता हुआ कांग्रेस के अध्यक्ष पद का चुनाव। एक तरफ तमाम बड़े नेता यहां मौजूद और सबका एक सुर में यही कहना है कि कांग्रेस के अंदर अलग अलग विचार के लोगों के लिए स्पेस है, डेमोक्रेसी है और उसी प्रक्रिया को फॉलो करते हुए ये चुनाव संपन्न कराए जाएंगे और उसकी प्रक्रिया भी उसी के तहत चल रही है। तो इस वक्त दो दावेदार साफ तौर पर नजर आ रहे हैं, बड़े चेहरे। हालांकि देखा जाए तो तीन लोगों ने अध्यक्ष पद के लिए नामांकन किया है, लेकिन दो चेहरे शशि थरूर और मल्लिकार्जुन खड़गे। खड़गे जो कि वरिष्ठ नेता हैं कांग्रेस के और अलग अलग जिम्मेदारियां पार्टी के अंदर निभा चुके हैं। सदन के अंदर वो प्रतिनिधित्व कर रहे हैं पार्टी का, सदन के दल के नेता के तौर पर। और अब देखिए अध्यक्ष पद के लिए वो नामांकन करते ही नजर आ रहे हैं। आप तस्वीरें देखिए, वहां पर आपको साफ नजर आ रहा है। और सबसे बड़ी बात यह है कि जो जी ट्वेंटी थ्री है उसके भी सारे मेंबर्स यहां पर मौजूद थे। थोड़ी देर पहले अभिषेक तिवारी ने बात करते हुए यह स्पष्ट तौर पे कहा कि जब खड़गे साहब का फोन आया तो फिर हमें कोई आपत्ति नहीं थी और उन्होंने हमें उपस्थित रहने के लिए कहा। उनका सम्मान है, वरिष्ठ नेता हैं और हम उनके समर्थन में यहां पर मौजूद हैं। कुमार विक्रांत हमारे साथ इस वक्त जुड़े हुए हैं। कुमार, एक जरा तस्वीरें हम देख रहे हैं, ये पूरी प्रक्रिया प्रोसेस है, थोड़ा इसके बारे में भी बताइए। नामांकन हो रहा है, कैसे होता है पार्टी के अंदर, चुनाव आयोग में जो नामांकन करते हैं चुनाव लड़ने के लिए, और यहां जो ये पार्टी के अंदर इंटरनल इलेक्शन की जो पूरी प्रक्रिया ऑन कैमरे पर हम देख रहे हैं, मुझे लगता है कि एक पीढ़ी बहुत समय बीतने के बाद ये सब देख रही है कांग्रेस के अंदर।
जी हाँ बिल्कुल, आखिरी बार जो अध्यक्ष पद का चुनाव हुआ था वो तकरीबन बाईस साल पहले हुआ था, जब सोनिया गांधी के सामने जितेंद्र जितेंद्र प्रसाद ने चुनाव लड़ा था।
जी।
उसके बाद से कांग्रेस पार्टी में चुनाव नहीं हुआ। हालांकि राहुल गांधी जब लड़े थे तो उनके सामने कोई उम्मीदवार ही नहीं था, तो उन्होंने नामांकन दाखिल कर दिया था और उसके बाद जब कोई उम्मीदवार नहीं था तो उनको अनअपोज अध्यक्ष चुन लिया गया था।
हम्म
लेकिन अब आज क्लियर हो गया है कि अब चुनाव होगा, तीन उम्मीदवार होंगे। हालांकि तीसरे उम्मीदवार के एन त्रिपाठी हैं, शशि थरूर भी उम्मीदवार हैं, लेकिन अनधिकृत रूप से जिस तरीके से समर्थन मिला है मल्लिकार्जुन खड़गे का नाम आने के बाद जी ट्वेंटी थ्री के तमाम नेताओं ने समर्थन दे दिया है और ये तस्वीरें बता रही हैं कि खड़गे का कांग्रेस पार्टी का अगला अध्यक्ष बनना तय है।
हम्म जी जी
एक दलित अध्यक्ष कांग्रेस पार्टी का बनने जा रहा है।
जी
हमारे साथ मुकुल वासनिक यहाँ पर मौजूद हैं, जो कि एक और दलित नेता हैं, उनसे बात करते हैं। कहाँ गए मुकुल मुकुल जी मुकुल जी मुकुल जी मुकुल जी क्या कहेंगे? बहुत वरिष्ठ नेता हैं। दिग्विजय सिंह ने जब ये कहा कि मैं हमेशा दलितों का सम्मान करता हूं और ऐसे में अगर खड़गे साहब चुनाव लड़ रहे हैं तो मैं नामांकन नहीं दाखिल करूंगा, अब उनका अध्यक्ष बनना तकरीबन तय दिख रहा है, आप क्या कहेंगे?
मैं समझता हूं कि मल्लिकार्जुन खड़गे जी congress में एक बहुत वरिष्ठ नेता है, ज़मीनी स्तर का अनुभव है, प्रदेश में सरकार और संगठन दोनों में भी लंबा उनका अनुभव रहा। यहाँ केंद्र स्तर पर भी वो भारत सरकार में मंत्री, सांसद और अखिल भारतीय congress कमेटी में महामंत्री, ऐसी विभिन्न चीज़ों का उनको एक लंबा अनुभव है। आज विपक्ष के नेता राज्यसभा में है, तो एक ऐसा अनुभवी नेता जिसकी पूरी प्रतिबद्धता congress के विचारधारा से है, आम लोगों की जिंदगी कैसी बेहतर हो इस दिशा का सालों साल प्रयास रहा है, तो मैं मानता हूं कि वो कल अध्यक्ष बनते हैं।
लेकिन विपक्ष कहता है, कह, लोग कहते हैं, कहेंगे कि गांधी परिवार ही सब कुछ चलाता है, ये तो रबर स्टैम्प congress अध्यक्ष बना रही है।
देखिए, congress अध्यक्ष का पद कभी भी ये रबर स्टैम्प का पद नहीं हो सकता। congress अध्यक्ष का पद ये आप अच्छी तरह से जानते हैं कि अनेक महानुभावों ने इसे सुशोभित किया है और ये एक बहुत गरिमामय पद है। मैं नहीं समझता हूं कि कोई भी किसी भी समय किसी भी तरह से congress अध्यक्ष पद को चोट पहुंचेगी, उसकी गरिमा को किसी तरह से धक्का पहुंचेगा, ऐसा कभी भी नहीं होने देंगे। और मल्लिकार्जुन खड़गे जी congress अध्यक्ष पद की गरिमा बनाए रखेंगे। congress अध्यक्ष पद के जरिए वो संगठन को मजबूत करेंगे और देश में आज के परिप्रेक्ष्य में जो चुनौतियां हैं उसका मुकाबला करने के लिए।
आपको लगता है कि नरेंद्र मोदी से टकराने के लिए मल्लिकार्जुन खड़गे वो, वो हिम्मत रखते हैं, वो ताकत रखते हैं?
देखिए, मैं ये समझता हूं कि खड़गे जी और congress के तमाम वरिष्ठ साथी, सोनिया गांधी जी, राहुल गांधी जी और यहां तक के कि हमारे सभी वरिष्ठ साथी, नौजवान साथी, हमें मिलकर आने वाले समय में मुकाबला करना होगा और खड़गे जी उसके लिए एक बहुत उपयुक्त राष्ट्रीय अध्यक्ष बनकर सामने उभरे उभरेंगे।
सर, गांधी परिवार की क्या भूमिका रहेगी? आखिरी सवाल।
देखिए, गांधी परिवार के जरिए राष्ट्र को और congress को हमेशा सशक्त बनाने का प्रयास हुआ है। इस देश की एकता के लिए गांधी परिवार ने अपना खून दिया है, अपने पसीने से उसे सींचा है। मैं ये समझता हूं कि उनके जरिए हमेशा देश को मजबूती मिलेंगी, congress को मजबूती मिलेगी।
बहुत बहुत शुक्रिया। तो ये थे congress के वरिष्ठ नेता मुकुल वासनिक। मैं आपको बता दूं, ये भी दलित समुदाय से आते हैं और congress अध्यक्ष के तौर पर दो हज़ार उन्नीस में जब राहुल गांधी ने पद छोड़ा था तो ये अध्यक्ष बनते बनते रह गए।
जी।
नहीं, विड्रॉ भी कर सकते हैं, कोई नहीं कह सकते। नहीं, मैं उम्मीद नहीं कर, मैं ये बता रहा हूँ आपको।
मैं ये मानता हूं कि जो भी फैसला सीनियर्स ने किया है, मिलकर के खड़गे साहब को खड़ा किया है, सबने मिलकर खड़ा किया है, वो कामयाब होंगे।
तो अभी आप सुन रहे थे अशोक गहलोत, जिनको लेकर सबसे ज्यादा चर्चा रही, लेकिन देखिए दो दिन के अंदर स्थितियां कैसे बदली हैं और कैसे तस्वीर बदली है। मल्लिकार्जुन खड़गे, जिनको सबसे ज्यादा इस वक्त समर्थन congress के तमाम नेताओं की तरफ से मिल रहा है। हमारे साथ इस वक्त वरिष्ठ पत्रकार राजेश जोशी जुड़े हुए हैं। राजेश जी, स्वागत है आपका। सबसे पहले तो इन तस्वीरों को देखकर आप क्या कहेंगे? बाईस साल बाद इस तरह का चुनाव देश देख रहा है congress के अंदर, और यह पहली बार ऐसा भी दिख रहा है कि जिसमें गांधी परिवार का कोई भी व्यक्ति चुनावी मैदान में नहीं है।
बिल्कुल, ये आप सही कह रहे हैं। जिस तरह से जिस तरह से अभी थोड़ी देर पहले शशि थरूर ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की और शशि थरूर पूरी तैयारी के साथ आए हुए थे।
जी हम्म
वो इस चुनाव को बहुत गंभीरता से ले रहे हैं, ये जानने के बावजूद कि congress में हो सकता है उनके पास उतना समर्थन नहीं हो जितना मल्लिकार्जुन खड़गे के पास है, लेकिन उन्होंने अपना ब्रोशर निकाला, हिंदी में बात की।
जी
ये सबसे बड़ी कमाल की बात है, शशि थरूर ने हिंदी में बात की।
हम्म
मुझे याद है दो हज़ार पाँच में मैंने न्यूयॉर्क में जब वो संयुक्त राष्ट्र में थे उनसे कहा, रिक्वेस्ट की कि आप हिंदी में बात कीजिए, वो बोले no my Hindi is very bad. लेकिन इतने सालों में उन्होंने ऐसी बेहतरीन हिंदी सीख ली है कि वो नॉर्थ इंडिया में भी कर सकते हैं।
ठीक है।